Hello students, so you are most welcome in today's video. So students, आज आप सबके लिए नेक्स्ट वीडियो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और अगर आप क्लास ट्वेल्थ के Psychology के स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप Hindi मीडियम के स्टूडेंट्स हैं या इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स, वीडियो को आपको पूरा देखना है, सुनना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिकॉज इस टॉपिक में मैंने डिस्कस किया है एक ऐसे इंपॉर्टेंट मॉडल को जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आप क्लास ट्वेल्थ के Psychology के स्टूडेंट्स हैं, चाहे Hindi मीडियम के स्टूडेंट्स हैं या इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स, दोनों ही तरह से आपको ये हेल्पफुल वीडियो है। साथ ही साथ अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं जिसके अंदर आपका cet या TET एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तब भी आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये वीडियो दोनों ही मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए है, तो आप सब मतलब किसी तरह का कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए मन के अंदर कि ये Hindi में है या इंग्लिश में है। ये पर्टिकुलरली दोनों ही मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए है। सबसे पहले मैं स्लाइड बेस से आपको समझाऊंगा, उसके बाद एनसीईआरटी के बुक को मैं फॉलो करके, उसके नोट्स को फॉलो करके कंप्लीटली मैं एनसीईआरटी बुक के मोड से आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, ताकि आप एनसीईआरटी का बेस जो कंसेप्ट है वहाँ से भी आपको मिले और यहाँ से आपको मैं स्लाइड बेस भी आपको समझा सकूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि पास, जिसे हम pass model कहते हैं, कि ये जो पास, पास बेसिकली मॉडल है ये कब आया, ठीक है, इसको प्रतिपादित किसने किया, किस मनोवैज्ञानिक ने इस मॉडल को बेसिकली दिया है, ठीक है। पास बेसिकली जो आप नाम देख रहे हैं ये जो है आपके तीन चार अल्फ़ाबेट्स बेसिकली हैं, बेसिकली थ्री अल्फ़ाबेट्स है, लेकिन एक अल्फ़ाबेट इसमें आप देख रहे हैं डबल टाइम्स है। सो पी ए एस एस है ना, अंग्रेजी के जो अक्षर आपके होते हैं उन्हीं से ये आपका pass model लिया गया है और सभी अक्षर के अलग-अलग क्या है, मीनिंग है, अर्थ है, ठीक है। और अक्षर का जो प्रॉपर जो क्रम है यहाँ पर पास जो कि इजी टू लर्न है, ये पास आपको लर्न करने में इजी होगा, लेकिन इसका जो प्रॉपर ऑर्डर है बेसिकली वो ए सबसे पहले आएगा, डबल एस बाद और पी सबसे लास्ट में आता है। सो अब बात करते हैं कि ये जो मॉडल है pass model, बेसिकली Psychology का एक इंपॉर्टेंट मॉडल है, तो इसे दिया किसने, किन साइकोलॉजिस्ट ने इस मॉडल को, इस थ्योरी को हमें मतलब दिया है, समझाया है। सो यहाँ पर आपको देखो तीन साइकोलॉजिस्ट के नाम मिलते हैं, jp Das, Jack Naglieri and Kirby. 1994 में इन्होंने इस थ्योरी को दिया है, इस मॉडल को दिया, ठीक है। और आपको ये भी बताओ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर 2018, 19 और, आ, 2020 में भी ये आपका pass model से आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं। कई बार आपके एग्जाम में स्टूडेंट्स, आ, प्योरली आपसे ए से क्वेश्चन आ जाता है, pass model के ए को आपको एक्सप्लेन करना होता है। कई बार डबल एस में आपको डिफरेंस पूछ लेता है, कई बार आपसे पी से क्वेश्चन आ जाता है, कई बार आपको ए और डबल एस से क्वेश्चन आ जाते हैं या पी से क्वेश्चन आ जाता है। तो आप इसको अच्छे से बिल्कुल समझेंगे और अच्छे से ही मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपका डाउट को कन्फ्यूजन आपको न रहे इस पर्टिकुलर टॉपिक में, राइट।
तो हम सबसे पहले यहाँ देखते हैं जो आपका ए है, इसका एक प्रॉपर ऑर्डर फॉर्म में पढ़ेंगे हम pass model को। तो सबसे पहले ए जो है, ए बेसिकली ए का मतलब यहाँ पर क्या है, इसे अराउजल अटेंशन कह सकते हैं। इसका हिंदी अर्थ होता है भाव प्रबोधन या अवधान। अराउजल का बेसिकली मतलब होता है एक तरह से स्टूडेंट्स मतलब एक तरह से स्टिमुलेशन, मतलब अंदर कोई चीज़ जब आपके आ, अंदर एक्टिवेट होती है, कहने का मतलब जैसे आपको कुछ पता लग जाता है, जैसे आपको पता लग जाए कि हाँ किसी की बर्थडे पार्टी है, ठीक है, तो आपके अंदर एक अराउजल होता है। या आपको पता लग जाए कि आपका एग्ज़ाम है, या आपको पता लगा जो भी चीज़ आपको एक्साइट करती है, या आपको पता लग पता लग जाता है कि एक एक कोई पर्टिकुलर मूवी है जो आपको एक पर्टिकुलर एक्टर की जो आपको बहुत पसंद है, एक पर्टिकुलर डेट पे रिलीज़ हो रही है और आपके फादर लेके जा रहे हैं, तो मतलब आपके अंदर क्या होगा, एक अराउजल, एक अटेंटिवनेस आपके अंदर आता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये अपने ब्रेन, अपने माइंड का एक स्तर होता है कि हमारा ब्रेन अल्टीमेट, ये जो आपके तीनों जो साइकोलॉजिस्ट हैं, जेपी दास, जैक निगरी और केबी ने मिल करके अपने बुद्धि को, हमारे इंटेलिजेंस को उन्होंने क्या किया, इस स्तर से इस तरीके से समझाया है, ठीक है, कि कोई भी चीज़ जब हम फर्स्ट टाइम उसको सुनते हैं, समझते हैं, तो हमारे माइंड में क्या होता है, एक अराउजल, एक अटेंटिवनेस उस चीज़ को लेके हो सकता है। वो आपका एग्ज़ाम हो सकता है, आपका टेस्ट हो सकता है, या कोई पार्टी हो सकती है, कोई शादी हो सकती है, राइट, आ, हो सकता है आपका कहीं प्लानिंग हो बाहर घूमने का, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो एक अराउजल, अटेंटिवनेस आपके अंदर जो जगता है। सेकंड आपका आता है एस, जो कि यहाँ पर डबल एस है। तो डबल एस का मतलब यहाँ पर फर्स्ट एस का मतलब है साइमल्टेनियस। साइमल्टेनियस का मतलब होता है कोई चीज़ जब साथ साथ होती है, जिसे कहते हैं सहकालिक। साइमल्टेनियस का मतलब क्या होता है, सहकालिक, मतलब कोई चीज़ जब साथ साथ होती है। एंड साथ साथ होने के साथ साथ सेकेंड एस का यहाँ पर मतलब है successive processing. Successive process processing का मतलब होता है अनुक्रमिक प्रक्रमण। अनुक्रमिक प्रक्रमण का मतलब जैसे मान लेते हैं अगर आपको ये पता लग जाता है कि एक पर्टिकुलर डेट पे एक पर्टिकुलर मूवी रिलीज हो रही है और वो मूवी आपको बहुत एक्साइट कर रही है, आपके अंदर एक अराउजल, अटेंटिवनेस लेके आ रही है, और आपको ये भी पता लगता है कि आपके फादर कह देते हैं कि आप सभी चलेंगे उस मूवी को लेकर के आ, दिखाने लेके जाएंगे, ठीक है, आपके फादर, आपके पेरेंट्स, कंप्लीट फैमिली आपकी जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके अंदर एक साइमल्टेनियस एक मतलब क्या होगा, आप आपके अंदर बहुत सारी बातें चलेंगी कि हम किस तरह से जाएंगे, किस तरह से एंजॉय करेंगे और अपने साथ साथ कौन कौन जाएगा, ठीक है, और साथ साथ आपके अंदर प्रोसेसिंग भी हो रही है कि हम ड्रेसेस कौन कौन से सेलेक्ट करेंगे, मतलब बहुत सारी बातें आपके दिमाग के अंदर चलेगी। तो जैसे ही आपने वो जो पर्टिकुलर मूवी है वो आपके लिए क्या कर रही है, एक अराउजल है, ठीक है, अब वो आपको अटेंटिवनेस लेके जा रही है, आपके अंदर एक्साइटमेंट थोड़ा सा और बढ़ा रही है कि हाँ जैसे एक एक दिन बीत रहा है आपको अच्छा सा लग रहा होगा, ठीक है। कोई भी चीज़ हो सकती है, यहाँ पर्टिकुलरली आप एक आपके entrance exam या किसी टेस्ट या किसी एग्ज़ाम की डेट को लेके भी आप समझ सकते हैं, या रिजल्ट का अनाउंसमेंट जब होता है उस टाइम भी आप लेके सोच सकते हो कि रिजल्ट का अगर डेट आपका आने वाला है, बहुत नज़दीक है, तो आपके अंदर एक अटेंटिवनेस आ जाता है, है ना। और साथ साथ बहुत सारी प्रोसेसिंग होती है और आप ये भी करते हैं कि जब जिस दिन आपका रिजल्ट आ जाएगा उस दिन आप कैसे लोगों से मिलेंगे, क्या आप व्यवहार करेंगे, क्या बर्ताव करेंगे, है ना। बहुत सारी ऐसे अपने माइंड में बातें आती हैं। लास्ट आपका होता है प्लानिंग, जिसे हम कहते हैं योजना। तो ये लास्ट है बेसिकली। यहाँ पर आप देख रहे हैं पी फर्स्ट में एक इजी वे है लर्न करने का। अगर ये ए एस एस पी होता तो शायद थोड़ा डिफिकल्ट लगता याद करने में, लेकिन पास है तो वो इजी है उसे लर्न करना, ठीक है। सो यहाँ पर basically P A double S model का मतलब यहाँ पर यही है स्टूडेंट्स, आपके जो फोर अल्फ़ाबेट्स है जिसके अंदर एक अल्फ़ाबेट आपका डबल है, तो हम कहेंगे तीन ही अल्फ़ाबेट है बेसिकली अंग्रेजी के, और ये जो थ्री अल्फ़ाबेट्स बेसिकली हैं इनके अलग अलग यहाँ पर मीनिंग अपने को देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपका इंग्लिश कॉन्टैक्ट मतलब कंटेंट में आपको लेके चलता हूँ इसी सेम स्लाइड पीडीएफ में, और सबसे पहले मैं इंग्लिश में रीड करूंगा। उसके बाद हिंदी के स्टूडेंट्स के लिए प्रॉपर मैं हिंदी की बुक के सेम आपके चैप्टर पे चलूँगा जहां पर आपका टॉपिक है, उस टॉपिक से भी मैं आपको समझाऊंगा लाइन टू लाइन, ताकि आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाए और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप किसी खास कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप वीडियो को छोड़ के जाना नहीं, वीडियो को पूरा देखना है आपको, डेफिनेटली ये वीडियो आपको हेल्प करेगी स्टूडेंट्स। तो चलते हैं, मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। तो यहाँ पर हम ऑर्डर को फॉलो न करते हुए बिल्कुल पास जो आपका मॉडल है उस प्रॉपर उस ऑर्डर को फॉलो करते हैं। सबसे पहले पी अपने को मिलता है। पी का मतलब क्या होता है? It is an essential part of the intelligence after the information is attended attended to and proceeded planning is activated, right. तो यहाँ पर वही मतलब है कि एक प्लानिंग आप करते हैं, है ना, एक मतलब आपके अंदर उस चीज़ को लेके एक माइंड में ऐसा एक्टिवेशन होता है, जो भी पर्टिकुलर अगर आपका एग्ज़ाम है तो उसको लेके प्लानिंग आपके अंदर आती है कि किस तरह से हम टाइम अपने टाइम को सेपरेट करेंगे, डिवाइड करेंगे और किस तरह से पर्टिकुलर एग्जाम के लिए हम अपने आपको प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। यहाँ पर अराउजल अटेंशन जो कि आपका बेसिकली फर्स्ट में था, ठीक है, फर्स्ट में आपका अराउजल अटेंशन ही होता है। तो अराउजल अटेंशन का मतलब बेसिकली वही हो गया कि आपके अंदर एक अटेंटिवनेस आना, आपके अंदर किसी चीज़ को लेकर स्टिमुलेशन होना, किसी चीज़ को लेकर के आपके अंदर उत्तेजना हो जाना कि इसे देखो यहाँ पर लिखा ना स्टिमुलाई, इसका स्टिमुलाई का मतलब क्या होता है, उत्तेजना होना। कुछ लोग इसे स्टिमुली भी पढ़ते हैं। सो एक तरह से उत्तेजना हो जाना, ठीक है। जैसे मान लेते हैं आपके टीचर ने आपको बोल दिया कि आपका टेस्ट परसों है या कल है, तो आपको बहुत जल्दी से एक माइंड में क्या होगा, अटेंटिवनेस आ जाएगा, ठीक है।
लास्ट आपका डबल एस है, तो यहाँ पर एस का मतलब साइमल्टेनियस और सेकंड एस का मतलब सक्सेसिव प्रोसेसिंग। तो वही बात हो गई, अगर आपके टीचर ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि आपका टेस्ट है तो आप क्या करेंगे, साइमल्टेनियसली बहुत सारी चीज़ें सोचेंगे आप, और आप ये भी सोचेंगे कि किस तरह से मुझे टेस्ट के लिए प्रिपेयर करना है, ठीक है, कौन से चैप्टर को पहले रखना है, कौन से को बाद में रखना है, मुझे कितना लर्न करना है और किस ऑर्डर में लर्न करना है, कौन से क्वेश्चन प्रीवियसली प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं या कौन से क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारी टीचर ने बताया, वो सारी चीज़ें आपके माइंड में प्रोसेस करेगी, right. So I hope students की आपने यहाँ तक अच्छे से समझ लिया। आप चलते हैं आ, हिंदी के प्रॉपर जो है अपनी बुक से और वहाँ से इसको स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं, राइट। ओके स्टूडेंट्स, सो अब हम देखो आगे हैं आपके हिंदी स्लाइड के ऊपर। यहाँ से आप देखेंगे प्रॉपर पास का मॉडल आपको मिलता है समझ में, यहाँ पर एक एक चीज़ आपको आएगा, ठीक है। तो आप इस मॉडल को डेफिनेटली आप प्रिपेयर करेंगे अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, Psychology आपका सब्जेक्ट है, सो ये निश्चित रूप से आपकी हेल्प करेगा आपके एग्जाम को, और साथ ही साथ ये आपको भी एनहांस करेगा, आपकी नॉलेज, आपकी स्किल में भी एनहांसमेंट लाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसा कि आपका यहाँ पर आता है बुद्ध की योजना, अवधान, भाव प्रबोधन और सहकालिक अनुक्रमिक मॉडल, जिसे हम आ, जानते हैं pass model के नाम से, जिसको तीन साइंटिस्ट या तीन साइकोलॉजिस्ट कह सकते हैं, जेपी दास, जैक निगलेरी और जो है किर्बी ने दिया था, ठीक है। जिसके अंदर आपको मैंने बताया पास का मतलब यहाँ पर क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक एक को हम थोड़ा थोड़ा पढ़ के समझते हैं हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स, ताकि क्लैरिफिकेशन अच्छे से हो जाए। यहाँ पर अराउजल अटेंशन बेसिकली क्या है, कह रहा भाव प्रबोधन की दशा किसी भी व्यवहार के मूल में होती है। मूल में होने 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 का मतलब कि कोई चीज़, जैसे मान लेते हैं अगर आपको बोला जाए कि आपका टेस्ट है स्टूडेंट्स, सो उसके बिगिनिंग में ही, मतलब टेस्ट अनाउंसमेंट होते ही आपके अंदर जो आपकी जो दशा होगी, आपकी जो हालत होगी, आपका जो फेशियल एक्सप्रेशन होगा, वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को आपको ये समझाना चाह रहे हैं, क्योंकि यही किसी उद्दीप्त की ओर हमारा हमारा ध्यान उद्दीप्त की ओर हमारा ध्यान आकर्षित करती है। भाव प्रबोधन तथा अवधान ही व्यक्ति को सूचना का प्रक्रमण करने योग्य बनाता है, राइट। जब तक जब तक आपकी टीचर अनाउंसमेंट नहीं कर देती कि आपकी एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, तब तक आपके अंदर वो एक्साइटमेंट, वो अटेंटिवनेस नहीं आता। ऐसा आपने भी ऑब्जर्व किया होगा या हमने भी इस चीज़ को ऑब्जर्व किया है, सभी लोगों ने ऐसा ऑब्जर्व किया है कि जब तक कोई एक पर्टिकुलर डेट अपने को मिलती नहीं है, डेडलाइन मिलती नहीं है, तब तक हम लोग क्या रहते हैं, फ्री फंड होके रह रहे हैं, मतलब फ्री एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन जैसे अपने को डेट मिल जाती है तो हम क्या कर, कर, करते हैं, थोड़ा सा अपने टाइम को यूटिलाइजेशन जो हम करने लगते हैं, सोच सोच के करने लगते हैं कहाँ ज़्यादा टाइम देना है, कहाँ कम टाइम देना है, वो सारी चीज़ें हम इस स्टेज में करते हैं, राइट। तो इसका एग्जाम्पल भी सेम वही है, आप उस एग्जाम्पल को लिख सकते हैं, ठीक है, कि टीचर ने आपको अनाउंसमेंट कर दिया कि आपका टेस्ट है। इसके बाद यहाँ देखेंगे आपका डबल एस जो आ जाता है, इसे सहकालिक और अनुक्रमिक प्र, प्र, प्रक्रमण कहते हैं। कह रहा आप अपने ज्ञान भंडार में सूचनाओं का समाकलन सहकालिक अथवा अनुक्रमिक रूप से क्या करते हैं, करना शुरू कर देते हैं। जैसे ये अनाउंसमेंट आपको सुनने में आता है, आपके माइंड में वो सारी चीज़ें आ जाती है।
और वो सोचना शुरू कर देते हैं किस तरह से मैं टेस्ट के लिए या अपने एग्ज़ाम के लिए या पर्टिकुलर पार्टी या पर्टिकुलर शादी या पर्टिकुलर जगह जाने के लिए अपने आप को किस तरह से मैं प्रिपेयर करूंगा। आपको मान लेते पिकनिक ही जाना है तो किस तरह से मैं प्रिपेयर करूंगा, वो सारी प्रोसेसिंग आपके माइंड के अंदर होती है। आपने एक रेवेंस प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस आपने देखा होगा जिसके अंदर हम बेसिकली एक पजल होता है, उस पजल में बेस्ट फिट जो होता है हम उसको ऐड करते हैं। या आपने सुडोको खेला होगा, सुडोको में जिसके अंदर आपको पर्टिकुलर ग्रिड्स भरनी होती है, राइट। तो ये भी कुछ वैसे ही है कि आपने माइंड का इस्तेमाल करके एक प्रॉपर बेस्ट फिट फाइंड करने की कोशिश करते हैं। उसके बाद आपका लास्ट आता है योजना, इसे प्लानिंग कहते हैं स्टूडेंट्स। तो प्लानिंग फाइनल स्टेज होता है जब आप प्लानिंग कर रहे होते हैं अपने किसी टारगेट को पाने के लिए। तो इन्होंने देखो क्या बताया है, योजना बुद्धि का एक आवश्यक अभिलक्षण है, है ना। इससे कोई भी काम, जैसे मैं आप सबके लिए ये वीडियो जो बनाया हूँ तो मेरी भी प्रॉपर योजना थी कि मैं किस स्टेज से देखो कैसे कैसे मैं आपको समझाऊँ। सबसे पहले मेरे मेरे माइंड में एक आइडिया आया है कि आज मुझे pass model पढ़ाना है और pass model पढ़ाने के लिए कौन-कौन से कंटेंट की मुझे ज़रूरत है, ताकि मैं आ, सबसे पहली बात स्टूडेंट को इजी फॉर्म में, इजी वे में और प्रॉपर पिक्चराइजेशन के साथ में उनको मैं समझा सकूं, उनको मैं बता सकूं, ताकि स्टूडेंट को चीज़ें समझ भी आ जाए, बोर भी ना हो और सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। ठीक है, तो ये मेरे अंदर भी सेम वही प्रोसेस होता है। और मैंने क्या किया, आपको पहले स्लाइड प्रिपेयर किया स्टेप बाय स्टेप जो मैंने आपको अभी दिखाया अपने वीडियो के मोड से, ताकि आप वहाँ से इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को मैंने कवर किया, ताकि इंग्लिश मीडियम अगर कोई स्टूडेंट्स हमसे जुड़ते हैं तो उनको भी चीज़ें क्लियर हो जाए, उनको कहीं भागने की जरूरत फिर ना पड़े। और हिंदी मीडियम के साथ साथ, बिकॉज ये पर्टिकुलर वीडियो अभी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ मैं, और इसके पहले मैंने इंग्लिश के psychology के कोर्स को काफ़ी कुछ कवर ही कर दिया है। तो प्लानिंग में बेसिकली हम अपने टारगेट को कवर करने की कोशिश करते हैं, जो हमारा लक्ष्य होता है, जो हमारे टारगेट होते हैं, हम उसकी तरफ फोकस होते हैं कि किस तरह से हम प्लानिंग करें कि उस टारगेट को हम पा सके अच्छे से। तो जैसा कि मैं फाइनल वीडियो अपनी अपलोड करने वाला हूं अभी कुछ मिनट में, तो मेरा ये टारगेट कहीं ना कहीं से पूरा होने वाला है। ठीक है, तो अल्टीमेट यहाँ पर आप कह सकते हैं एक कॉग्निटिव असेसमेंट पूरा सिस्टम होता है आपके माइंड का, इसे हिंदी में कहते हैं संज्ञानात्मक मूल्यांकन प्रणाली आपके माइंड में पूरी तरह से चलती है और उस तरह से जो है आपका ब्रेन पूरी तरह से काम करता है स्टूडेंट्स। सो आपने देखा कि ये आपका जो pass model है कितना इंपॉर्टेंट है और आपके अलग-अलग अल्फ़ाबेट से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कई बार आपसे सिर्फ ये पूछ लेगा कि अवधान प्रबोधन, सॉरी भाव प्रबोधन या अवधान को आप समझाइए तो आपको वो समझाना पड़ सकता है, या आपसे पूछेगा सहकालिक या अनुक्रमिक मॉडल के बारे में समझाइए तो आपको ये भी समझाना पड़ सकता है, या pass model किसने दिया, एमसीक्यूज में क्वेश्चन आ सकता है, कब दिया, एमसीक्यूज में क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इससे बहुत सारे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं इस pass model से। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज हमने क्लास ट्वेल्थ की psychology का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक pass model को समझा है, जिसे दिया था jp दास, जैक नेग्रेरी और किर्बी ने 1994 में। होप दैट स्टूडेंट्स की आपको ये वीडियो पसंद आई है। किसी स्टूडेंट्स को कोई डाउट है हमारे psychology सब्जेक्ट को लेकर के तो आप डेफिनेटली मैसेज कर सकते हैं। अगर आप अन्य सब्जेक्ट भी पढ़ते हैं तो हमारे वीडियो पे डेफिनेटली आपको बहुत सारे अदर सब्जेक्ट भी मिल जाएंगे।
ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। अगर आपकी कोई डिमांड होती है स्टूडेंट्स तो आप उसे भी यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हम अल्टीमेट तरह से आपके लिए वर्क कर रहे हैं ताकि आप सब जो है प्रॉपरली अच्छे चीज़ों को समझ सके। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट की है स्टूडेंट्स कि इस वीडियो को अपने फ्रेंडों तक जरूर आप पहुंचाएं, बिकॉज मेरा अल्टीमेट गोल है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स मेरी वीडियो का हेल्प उठा सके, मैक्सिमम स्टूडेंट्स मेरी वीडियो से हेल्प ले सके, ठीक है। और मैं इसके अलावा Psychology के अलावा अदर वेरियस सब्जेक्ट पढ़ाता हूं, तो कोई भी स्टूडेंट्स अगर कोई अन्य सब्जेक्ट के बारे में भी जानकारी चाहते हैं, ऐसा कि मेरे चैनल के आप प्रॉपर जब उसमें चैनल आर्ट में जाएंगे, आप बिल्कुल चैनल ओपन करेंगे तब उसको जो है आइकॉन मेरे लोगों को क्लिक करके तो प्रॉपर आपको मेरे अदर चैनल्स भी मिलते हैं, जिसके अंदर प्रॉपर अगर कोई भी आपके फ्रेंड, आपका सिबलिंग कोई होता है जो क्लास टेंथ का स्टूडेंट्स है, तो क्लास टेंथ की फ्री क्लासेस मैंने प्रोवाइड की है बहुत ही बेटर क्वालिटी से, स्टेप बाय स्टेप मैंने गाइड किया है बहुत अच्छे से। और उसके अलावा मैं इंजीनियरिंग भी पढ़ाता हूँ, तो इंजीनियरिंग के लिए कोई स्टूडेंट्स अगर बीटेक कर रहा है, पॉलिटेक्निक कर रहा है, डिप्लोमा कर रहा है, ठीक है, इस तरह के मैथमेटिकल स्टडी भी मैं कराता हूँ, कंप्लीट मैथमेटिक्स में पढ़ाता हूँ स्टूडेंट्स, तो आप उसमें उसमें भी मुझसे जुड़ सकते हैं। tanish crash course एक अल्टीमेट चैनल है जिसके अंदर आपको वेरियस नॉलेज मिलती रहेगी। So till then student, take care and thank you so much.